हेलो दोस्तो इस वीडियो में आपका स्वागत है CSE के पोटल में एक नया सर्विस एड़ हो चुका है Ministry of Accessory Animal सर्विस का नाम है नया सर्विस से आप अपने स्वाप का अमदनी बढ़ा सकते हैं Ministry of Accessories Animal पसुपालन और डेरी भी भाग इस सर्विस से मिल्क बाई कर सकते हैं और सेल भी कर सकते हैं आप अगर CSE भेली हैं तो CSE सेंटर से मिल्क सेल कर सकते हैं और अपनी स्वाप का अमदनी बढ़ा सकते हैं इस सर्विस में काम करने के लिए पहले रजिस्टेशन करना है इस service में भेली और citizen भी registration कर सकते हैं तो चलिए video start करते हैं और इस service में registration करना है वीडियो start करने से पहले बताना चाता हूँ आप अगर help point tips चैनल में new है तो please चैनल को subscribe करें और bell icon जरूर दबाएं ताकि इसी तरह का new technology वीडियो आप तक पहले पहुचे तो चलिए video start करते हैं CSE portal को login करना है नीचे scroll down करना है यह service add हुआ है इस service को open करना है service में click करना है right side service आ गया है view product में click करना है service के dashboard में आ चुके है new registration करने के लिए login में click करना है यहाँ दो option है login new registration तो अभी new registration करने वाले है new registration में click करना है इस service में 5 तरह का account बना सकते है buyer former registration, seller registration, AI technical registration आपको जैसा ठीक लगे उसी तरह का registration करना है आप milk buy भी कर सकते है और sell भी कर सकते है भेली CSE center से अगर milk sell करेगा तो पहले उसको buyer करना पड़ेगा तो उसके लिए buyer former registration करना है buyer registration details डालना है 5 step में details डालना है पहला step में आधार number verification करना है तूसरा number में username और password बना लेना है तीसरा number में personal details डालना है personal details में name डालना है birthday डालना है gender सेलेक्ट करना है mobile number डालना है full address डालना है 4 step में bank details डालना है bank branch सेलेक्ट करना है account number डालना है branch address डालना है IPCC mustard डलना है, 5 step में user location details डलना है, country सेलेक्ट करना है, इसमें click करना है, India सेलेक्ट करना है, state सेलेक्ट करना है, जिस भी state से रहने वाले हैं, district सेलेक्ट करना है, block सेलेक्ट करना है, पांचायत सेलेक्ट करना है, बिलेज सेलेक्ट करना है, पीन कोट डालना है, बायर रेजिस्टेशन डिटेल्स डालके, सेंड ओटिपी में किलिक करना है, जिस मोबायल नमबर को डाले थे, उस मोबायल नमबर में ओटिपी जाएगा, उसको वेरिफाई करना है, ओटिपी वे करना है इस वीडियो में इतना ही डीटेल्स दे पाएं थैंक्स पर वाचिंग वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि इसी तरह का न्यू टेक्नलोजी वीडियो आप तक पहले पहुचे मिलते हैं नेक्स